Friends, welcome to Career Study. Friends, आज हम लोग SSC CHSL 2018 के जो typing test होने वाला है उसके लिए कुछ विद्यार्थियों को कुछ टिप्स, जो typing tips है वो बताना चाहूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो टाइपिंग में जाने से पहले आप लोग कुछ ये typing tips जान लीजिए पहले ही, एग्ज़ाम हॉल में जाने से पहले। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए, ये सेंट्रल रीजन के लिए भी मान सकते हैं और ऑल स्टूडेंट के लिए भी हो है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट में है कि आप लोग सत्यापन, आपका सत्या दस्तावेज सत्यापित हो जाने के बाद आपको typing test के लिए कंप्यूटर रूम में भेजा जाएगा फर्स्ट में। ठीक है, तो जब आपको लोग का वेरिफिकेशन हो जाएगा फिर आप लोग को typing test के लिए कंप्यूटर रूम में भेजा जाएगा आप लोग को। ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद है, वहाँ आप अपने पसंद के कीबोर्ड के कंप्यूटर सिस्टम को typing test के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर आपको पसंद का कीबोर्ड नहीं मिला हो तो आप स्टाफ को कहकर कि कीबोर्ड चेंज करा सकते हैं, वो कीबोर्ड चेंज कर दे कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, सिस्टम पर बैठ जाने के बाद आपका एडमिशन सर्टिफिकेट यानी कमीशन कॉपी पर थंब इम्प्रेशन लिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद है, ये सारा काम हो जाने के बाद आपको एक छः से सात लाइन का पैसेज दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, उसके बाद आप सिस्टम में अपना रोल नंबर इंटर करके आगे बढ़ेंगे तो दो मिनट का एक ट्रायल टेस्ट होता है, उसमें वो पैसेज को लिखना होता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है, दो मिनट के ट्रायल टेस्ट कंप्लीट कर लेने के बाद आपको फाइनल टेस्ट देने का ऑप्शन नीचे आ जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसको उसके बाद आपको फाइनल टेस्ट पैसेज मिलेगा जिसमें टोटल की 1750 से 1760 तक होते हैं। ठीक है, लेकिन पिछले सीएचएसएल के typing test में C H L C G L का पैसेज दे दिया गया था जिसमें 2200 प्लस की थे, उसमें से हमें 1750 की को टाइप करना होता है प्रत्येक लाइन के बगल में। ठीक है, प्रत्येक लाइन के बगल में की की नंबर दिया जाता है। ठीक है, आपको ऊपर से 1750 की ही टाइप करनी है, ठीक है, जान लीजिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। शुरुआत में आप एक मिनट स्लो टाइप करते हुए स्पीड बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और आपको बगल के टाइपिंग स्पीड को ध्यान नहीं देना है। हो सकता है कि आपके बगल वाले की टाइपिंग स्पीड ज़्यादा हो, जिसके वजह से आप पर प्रेशर बनने लगता है। ये होता ही है, ठीक है। हर एग्ज़ाम में ये होता है कि आप दूसरे का देखेंगे तो प्रेशर बनने लगता है, इससे घबराना नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। और आपको मैक्सिमम कोशिश करना कि एक्यूरेसी रखा जाए। अगर आपकी स्पीड 33 से 34 भी हो तो टाइपिंग पास हो सकते हैं, और अगर एरर भी होता है तो आप बचा हुआ टाइम में आप उसमें उससे सुधार सुधार सकते हैं, परंतु कोशिश करना है कि टाइपिंग समय ही एरर सुधारा जाए, ठीक है। उसी समय कोशिश कीजिएगा कि टाइपिंग को सुधार लिया जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर लाइन छूट जाता है या रिपीट हो तो घबराए नहीं, वो आपके एरर में काउंट होता है। मेरा 11 शब्दों का एक लाइन छूटा था तो मेरा एरर परसेंटेज 6.92 रहा था और मैंने इतना की टाइप किए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Error percentage category wise for L D C, P A, S A, U R के लिए 7%, ठीक है। ये एरर परसेंटेज कैटेगरी वाइज है, ठीक है, इतना एरर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ओबीसी के लिए 10%, ठीक है, एससी के लिए 10% और एसटी के लिए भी 10%, ठीक है। ये एरर परसेंटेज है तक माफ़ होता है, ठीक है। नोट, अब नोट में क्या याद रखिएगा, आपके पास अभी समय है तो आप डेली प्रैक्टिस नोट कर सकते हैं, ठीक है। डेली प्रैक्टिस करते हुए आप एक घंटा टाइप, एक घंटा टाइप करने के बाद एक घंटा का रेस्ट ले, फिर से टाइपिंग में लग जाएं। कम से कम 3 से 4 our typing practice करनी है अभी से, और ख़ुद पर विश्वास रखिए, ठीक है फ्रेंड्स। अभी से ही स्टार्ट कर देना है आप लोगों को, 3 से 4 our daily practice लग जाना है, ठीक है। हर एक घंटा करके आप लोग रेस्ट लीजिए, फिर टाइपिंग स्टार्ट कीजिए, एक घंटा रेस्ट लीजिए, फिर स्टार्ट कीजिए, ठीक है। इस तरह करके आप लोगों को प्रैक्टिस करना है।
नेक्स्ट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत टाइम लगता है। अगर आपका रिपोर्टिंग टाइमिंग बारह बजे से बारह बजे से है तो आपको एक से दो बजे डीवी के लिए बुलाएंगे बुलाएंगे। आपका डीवी होते होते चार से पाँच हो जाते हैं। उसके बाद typing लिया जाता है। इस दौरान आप थकान से बचने के लिए ग्लूकोज को पानी में मिलाकर, ये आप लोग को बताया गया है, ठीक है, ये कर सकते हैं आप लोग, पानी मिलाकर उसका पूरा टाइम यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, इसको शेयर कर दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, कि जितने भी SSC CHSL 2018 के जितने भी स्टूडेंट हैं जो typing देने के लिए जाएंगे उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट टिप्स हैं। ये फॉलो करते हुए आप लोग अपना typing का तैयारी स्टार्ट कीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह का अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, बाय।